हलो फ्रेंट्स वेलकम करतो हूँ आपका अपनी यूटीब चैनल टेक्निकल जितंदर में तो आयो आप फ्रेंट्स आप सबच होंगे तो आज हमें एक नई वीडियो के साथ आ चुके है एक नए अपडेट लेके तो फ्रेंट्स इस वीडियो में हम बात करेंगे पंजाब उनिवसित्य चैनडिक्रण की तरफ से जो बड़ा अप डेट आया है अभी तो आपको पूरा डेटेल में मिताएंगे कि आशी अपडेट में आपको जानकारी दे गई है पंजाब उनिवसित्य चैनडिकरण की तरफ से जो Notis out किया गया for undergraduate and PG students के लिए तो पूरा लास तक वीडियो के देखेएगा तो अगर आपने हमारे सानल को अभी तक सबस्क्राइब नि किया तो सबस्क्राइब कर दीजिये वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए ग्रूकि वीडियो आगे जाके बहुत नहीं इंटरस्टिं होने वाली है तो चलिए friends start करते हैं वीडियो को अगर आपने हमारे telegram group और whatsapp group को join ने किया तो link आपको description मिल जाएगा वहाँ पे जाके आप join करसे हैं तो friends इस वीडियो को उन students के ज़रूर शेयर करना जो Punjab University Chandigarh के students हैं तो चलिए friends start करते हैं वीडियो को लेचल तो आपको अपनी computer screen पे वहीं पे आपको सारा बताऊंगा कि आपको जो जानकारी दी गई है तो चलिए मिलते हैं अपने computer screen पे तो चलिए friends हम आपनी computer screen पे आचुके हैं University School of Open Learning Punjab University Chandigarh तो यहाँ पे notice में देख से हैं friends जासा कि आपको पता होगा कि अभी जो University की दरफ से जो अपडेट जारी किया गया है तो यहाँ पे friends देख से हैं आपको जैसा पता होगा कि अभी जो admissions open है online examination form की मई 2021 के लिए तो यहाँ पे friends आपको पता होगा कि इसकी जो UZ और PG के लिए last date थी इसकी friends हो थी पंदरा मई थी तो इसके बारे में अभी जो update जो P.U की दरफ से आया है तो friends जो यह देख से हैं last date of usual online examination form for UZPG and diploma courses even semester has been extended till 25th मई 2021 without late fees तो friends यह जाब University की तरफ से जो अभी official update दिया गया है कि जो UZPG की तरफ से जो diploma courses even semester के admission चालू थी online examination की 15 मई थी उसकी last date उसको extend कर दिया गया है 25 मई 2021 तक without late fees जी है friends आप 25 मई 2021 तक अभी जो अपना online examination form fill up कर से हैं without late fees उसके बाद आपको जो late fees charges जो पढ़ने शुरू हो जाएंगे तो आप पुरा structure देख से हैं वो भी notice में आपको दिया गया तो I.O.Friends आपको यह समझा आ गया होगा update में कि P.O. की तरफ से जो examination form की जो date है वो extend कर दी गई है तो वीडियो आपको अच्छा लगए तो लाइक कर देना चैनल को subscribe करके बेल आइकन और पर प्रेस कर देना ताकि हमारे नई वीडियो के नोटिपेशन आपको मिलती रहे तो friends आली मिलते हैं किसी नई वीडियो में तब तक लिए thanks for watching वीडियो goodbye and take care bye bye